तेरी बर्बादी अब शुरू हो चुकि ये बिंदी और तेरी वज़ा से विचारा क्रिश्पी बर्बाद हो गया हम हमरे दूले का सहरा उठाएंगे हमारी प्यारी बिंदी बिंदीया मजबूरी में मना रही है भई बिर्जु कि संग सुहागरत हमने देख हैं न किस सरीक से पहले तो क्रिश्पी टौचर किया गया यहां पर उसको वीडियो में देखाए है क्रिश्पी बिंदीया को बहुत परिशान कर रहे है तेरी बर्बादी अब शुरू हो चुकि ये बंदी और तेरी वज़ा से विचारा क्रिश्पी बर्बाद हो गया हम हमरे दूले का सहरा उठाएंगे हमारी प्यारी बिंदी जो बबली है न उसके बाल वगएरा खीच रही है और उसका मूना पानी में भी डाल देती है और उसको मारने की कोशिश करती है और यह सब देखकर क्रिश पिगल जाता और कहता है ठीके मैं बबली से शादी करने को तयार हूँ तो वही हम दूसरी तरफ देख रहे है कि साक्षी पहुँच गई है यहाँ पर क्रिश की मदद करने के लिए और जैसी बबली बैठती है ना क्रिश के साथ मंड़प में तो क्रिश की जगया साक्षी बैठ जाएगी और यह मौके का फाइदा उठाएगा क्रिश और वहाँ से भाग जाएगा अभी बही किसी को पता नहीं है, पाइल को भी नहीं पता है कि बही क्रिश की जगये हैं पर साक्षी बैठ गई है और पाइल को ऐसे लग रहा है कि अब तो मेरा जो प्लान है वो काम्याब हो जाएगा यहाँ पर बिंदिया से भी मेर को छुटकारा मिल गया और यहाँ पर कृष्ट से भी मुझे मिल जाएगा कृष्ट की बबली से शादी हो जाएगी और एक नया नाटक हो जाएगा यहाँ पर बिंदिया को तो कृष्ट नहीं मिल पाएगा लेकिन उससे यह नहीं बताए कि य क्योंकि बिंदिया यह सब नाटक कर रही है सुहाग रात वगरा का वो सुहाग रात तो मनाने वाली है नहीं बिर्जू के साथ और वहीं हम देख रहे हैं कि भाई शादी हो जाएगी और वहीं जैसी घूंगट उठाएगी बबली तो देखेगी अरे तो साक्षी और भियोश है दादी है और बिंदिया है उसके पापा है सारे लोग है और यहाँ पर भही मिलकर बिर्जू का तो खात्मा कर देंगे लेकिन अब पायल का कैसे सच आएगा यह हमाने वाले एपिसोड में देखेंगे क्या बिर्जू और उसकी मा मिलकर पायल का खुलासा कर देंगे नाम बता देंगे पायल का कि भई जो करता धरता है वो तो पायल है हमने तो कुछ भी नहीं किया है पायल हमें पैसे देती थी और हम यह सब कुछ कर रहे थे